कोरोना से लड़ने के लिए सरकार ने देश भर में लॉकडाउन लगाया है। लॉकडाउन के दौरान भी लोग सड़क पर उतर रहे हैं। पुलिस सड़क पर उतरने वाले लोगों को रोकने की कोशिश कर रही है। इस दौरान चंद लोग पुलिस वालों से बदसलूकी भी कर रहे हैं। अब जो हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, ये punjab के Jalandhar की हैं। Jalandhar के मिल्क बार चौक पर एक शख्स अपनी कार लेकर निकला था। मौके पर तैनात पुलिस वालों ने जब इस शख्स को रुकने का इशारा किया तो इसने अपनी कार थाना छह के ASI मुल्क पर राज राज पर मुल्कराज पर चढ़ा दी। ASI मुल्कराज गाड़ी के बोनट पर लटक गए। कार चला रहे शख्स ने इसके बाद भी गाड़ी की रफ्तार तेज कर दी। ASI को यह शख्स घसीटता हुआ दूर तक ले गया। इस बीच एडिशनल एसएचओ गुरदेव सिंह ने कार का पीछा किया। बड़ी मुश्किल से यह शख्स पुलिस की पकड़ में आया। ईशा ठाकुर हमारी संवाददाता जुड़ गई इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ। ईशा, ये जो शख्स है जो काफी कम उम्र लग रहा है, ये क्यों निकला था और इस तरह से उसने हरकत जो की है उस पर क्या कहना है और पुलिस ने अब तक क्या कार्रवाई की है?
जी बिल्कुल, ये सुबह की घटना है। जो ये युवक है, ये नाबालिग युवक है और चार पहिया वाहन पे कार में ये निकला था। मिल्क बार चौक के पास जब ये पहुंचा तो पुलिस मुलाजिमों ने इसे रोकने की कोशिश की, क्योंकि अगर हम Jalandhar की बात करें तो Jalandhar रेड जोन में इस वक्त है और सबसे ज़्यादा कोरोना मरीजों की मौत भी चार लोगों की मौत अभी तक Jalandhar में हो चुकी है। ऐसे में गाड़ी से गाड़ियों में बाहर निकलना बिल्कुल मना है। जब उस युवक को रोकने की कोशिश की तो वो युवक रुका नहीं। वहां पर ASI मुल्क राज जब उसे रोकने के लिए आगे आए तो जिस तरीके से तस्वीरों में भी आप देख रहे हैं कि बोनट पे बिठा के काफ़ी दूर तक उन्हें ले जाया गया। तो उस युवक की कार का पीछा जो पब्लिक वहां पर थी और पुलिस मुलाजिम उनकी तरफ से किया गया और बड़ी मशक्कत मशक्कत के बाद जो है उस युवक को गिरफ्त में लाया गया। जो पुलिस का कहना है, अगर उस युवक को कोई परेशानी थी तो उसे पुलिस को बताना चाहिए था, लेकिन युवक ने ऐसा नहीं किया। जब उसे रोकने की कोशिश की, क्योंकि बिना कर्फ्यू पास आप बाहर नहीं निकल सकते हैं और गाड़ियों में तो बिल्कुल भी नहीं, तो ऐसे में जब रोकने की कोशिश की उसके बाद ये घटना जो है इस युवक ने अंजाम दी। युवक को गिरफ्तार कर लिया गया है और पुलिस का कहना है कि जो भी सख्त कार्रवाई होगी इस पर की जाएगी। लेकिन इस घटना की जितनी निंदा की जाए वो कम है। कुछ दिन पहले, 20 दिन भी नहीं हुए हैं, आपने देखा कि जो ASI हैं उनके ऊपर हरजीत सिंह जी का हाथ काट दिया गया था, पूरी दुनिया ने उसे देखा। अब इस तरीके की घटना काफ़ी निंदनीय निंदनीय है। फ्रंट लाइन पर ये वॉरियर की तरह काम कर रहे हैं पुलिस मुलाजिम, ये अपना फ़र्ज निभा रहे हैं, लेकिन जो लोग हैं, जो शरारती तत्व हैं, वो मानने के लिए तैयार नहीं हैं। जी।